हेलो फ्रेंड्स, आज है 22 जुलाई 2020। तो आज की डेट से जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स बन सकते हैं वो सब हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आइए देखते हैं। पहला प्रश्न है, रेलवे द्वारा प्राइवेट सिक्योरिटी की मदद से चलाई जाने वाली प्राइवेट ट्रेनों का पहला सेट तीस वर्ष आएगा, किस वर्ष आएगा? यहाँ पे ये थोड़ा मिसप्रिंट है, ये है किस वर्ष आएगा। प्रश्न है, रेलवे द्वारा प्राइवेट सिक्योरिटी की मदद से चलाई जाने वाली प्राइवेट ट्रेनों का पहला सेट किस वर्ष आएगा? ऑप्शन सही होगा ऑप्शन सी इसका 2023। रेलवे के निजीकरण की दिशा में सरकार ने कदम बढ़ा दिए हैं। अगर सब कुछ समय पर हुआ तो अप्रैल 2023 में देश में दर्जनों प्राइवेट ट्रेनें दौड़ेंगी। अलग अलग रूट पर चलने वाली प्राइवेट ट्रेनों का किराया कितना होगा, इसको लेकर रेलवे बोर्ड की तरफ से कहा गया है कि यह हवाई किराए के मुकाबले होगा। दूसरा प्रश्न है, एकेडमिक ईयर 2019-20 में किस यूनिवर्सिटी ने जेएमआई समग्र मूल्यांकन में पंचानवे दशमलव दो तीन प्रतिशत हासिल किए हैं? ऑप्शन सी इसका होगा जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी ने। मानव संसाधन विकास मंत्रालय की तरफ से शैक्षणिक वर्ष 2019-20 के लिए किए गए केंद्रीय विश्वविद्यालयों के मूल्यांकन में जामिया मिलिया इस्लामिया का प्रदर्शन सबसे अच्छा पाया गया। इस बारे में जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी ने जानकारी दी। इस संबंध में मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा यूनिवर्सिटी को एक पत्र भेजा गया। पत्र के मुताबिक जेएमआई ने, ने समग्र मूल्यांकन में पंचानवे दशमलव दो तीन प्रतिशत हासिल किए हैं। तो आगे बढ़ने से पहले जो भी मित्र हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, इससे आगे आपको इसी तरह के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स मिलते रहें। तीसरा प्रश्न है, निजी क्षेत्र के किस बैंक को उसके शेयर होल्डर्स ने बॉन्ड्स के जरिए पचास हज़ार करोड़ रुपए की पूंजी जुटाने के लिए मंजूरी दे दी है? ऑप्शन सी होगा इसका एचडीएफसी बैंक। निजी क्षेत्र के प्रमुख वित्तीय संस्थान एचडीएफसी बैंक को बाजार में निजी नियोजन से बॉन्ड जारी कर पचास हजार करोड़ रुपए की पूंजी जुटाने के लिए शेयरधारकों से मंजूरी मिल गई है। बैंक की रविवार को संपन्न वार्षिक महासभा में इस आशय के प्रस्ताव को स्वीकृति मिली। एचडीएफसी बैंक ने शेयर बाजारों को सूचित किया कि उसके शेयरधारकों ने बिना जमानत वाले टीयर वन, टीयर टू और दीर्घावधिक बांड निजी नियोजन के आधार पर जारी कर कुल पचास हजार करोड़ रुपए की राशि जुटाने की मंजूरी दी है। बैठक में कायजाद भरूचा को फिर कार्यवाही निदेशक के रूप में नियुक्त करने के प्रस्ताव को भी मंजूरी दी गई है। चौथा प्रश्न है, बीडब्ल्यूएफ के अध्यक्ष पद पर कार्यकाल कितने बार के लिए सीमित कर दिया गया है? तो ऑप्शन इसका सी होगा चार बार के लिए। विश्व बैडमिंटन महासंघ ने अपने अध्यक्ष के कार्यकाल को अधिकतम चार बार के लिए सीमित कर दिया है और साथ ही अपनी वार्षिक आम बैठक में अपनी परिषद में भौगोलिक और लैंगिक प्रतिनिधित्व को लागू करने को भी स्वीकृति दी है। ऑनलाइन एजीएम के दौरान वीडब्ल्यूएफ सदस्यों ने संविधान में बदलाव को स्वीकृति दी, जिससे परिषद में प्रत्येक लिंग को कम कम से कम 30 प्रतिशत प्रतिनिधित्व और प्रत्येक महाद्वीपीय क्षेत्र से एक प्रतिनिधित्व चुना जाना सुनिश्चित हुआ है। यह फैसले अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के हाल के राष्ट्रीय ओलंपिक समितियों को दिए निर्देशों के अनुसार है, जिसमें 2020 तक फैसले लेने की प्रक्रिया में लैंगिक समानता बनाने को कहा गया है। पांचवा प्रश्न है, निम्न में से किस देश की क्रिकेट टीम के खिलाड़ी डॉम सिबले आईसीसी के गेंद पर लार के इस्तेमाल का नियम तोड़ने वाले पहले क्रिकेटर बन गए हैं? ऑप्शन ए होगा इंग्लैंड क्रिकेट टीम। कोरोना काल में इंटरनेशनल क्रिकेट की शुरुआत करने से पहले आईसीसी ने कई नए नियम बनाए थे। इसमें सबसे बड़ा नियम यह था कि अब कोई भी खिलाड़ी मैच में गेंद को चमकाने के लिए लार का इस्तेमाल नहीं कर सकता है। इस नियम को तोड़ने पर एक चेतावनी और दोहराने पर विपक्षी टीम को पाँच अतिरिक्त रन देने का आईसीसी ने ऐलान किया था। मैनचेस्टर टेस्ट में इंग्लैंड के डोम सिबले गेंद पर लार का इस्तेमाल करते दिखे, जिसके बाद अंपायरों ने गेंद को सैनिटाइज किया। हालाँकि सिबले ने अपनी गलती स्वीकार कर ली है। छठा प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने किस वर्ष के शीतकालीन ओलंपिक के लिए उम्मीदवारी बजट में लगभग 80 प्रतिशत की कटौती की है? ऑप्शन सी सही होगा इसका 2026। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने वर्ष 2026 में आयोजित होने वाले शीतकालीन ओलंपिक के लिए उम्मीदवारी बजट में लगभग 80 प्रतिशत की कमी की है। ओलंपिक एजेंडा 2020 की सिफारिश तीन को लागू करते हुए यह निर्णय लिया गया है। आईओसी ने एक बयान में यह कहा है कि शीतकालीन ओलंपिक वर्ष 2026 के लिए वह उम्मीदवारी की प्रक्रिया के स्वतंत्र रूप से ऑडिट किए गए खातों से यह पता चलता है कि शीतकालीन ओलंपिक वर्ष 2022 के लिए पिछली प्रक्रिया के तहत लगभग 35 मिलियन अमेरिकी डॉलर की तुलना में यह औसत बजट 5 मिलियन से कम था। सातवां प्रश्न है, लुइस हैमिल्टन ने कौन सी बार हंगेरियन ग्रैंड प्रिक्स जीतकर किसी एक ट्रैक पर सबसे ज़्यादा रेस जीतने के शूमाकर के रिकॉर्ड की बराबरी कर ली है? ऑप्शन सी सही होगा इसका, आठवीं बार। Formula one champion Lewis Hamilton ने आठवीं बार हंगरी ग्रैंड प्रिक्स जीतकर माइकल शूमाकर का किसी एक ट्रैक पर सर्वाधिक जीत दर्ज करने के रिकॉर्ड की बराबरी की। हैमिल्टन की पोल पोजीशन से दर्ज की गई जीत आसान रही। ब्रिटिश ड्राइवर हैमिल्टन की फार्मूला वन में यह छियासवीं जीत और अब वह जर्मनी के महान ड्राइवर शूमाकर शूमाकर के इक्यानवे जीत के रिकॉर्ड से पाँच जीत दूर रह गए हैं। शूमाकर ने फ्रांसीसी ग्रैंड प्रिक्स आठ बार जीती थी। हैमिल्टन ने पहली बार 2007 में यहाँ जीत दर्ज की थी। मर्सिडीज के साथ अपनी पहली जीत भी उन्होंने 2013 में हंगरी में ही हासिल की थी। वर्स्टापेन ने भी शानदार प्रदर्शन किया था। हैमिल्टन के मर्सिडीज के साथ वाल्टारी बोटास को तीसरे स्थान पर कर दिया। बोटास ने दूसरे स्थान से शुरुआत की थी। आठवां प्रश्न है, बार्सिलोना के लियोनेल मेसी ने हाल ही में रिकॉर्ड कितनी बार पिचिज अवार्ड जीत लिया है? ऑप्शन सी सही होगा, आठवीं बार। लियोनेल मेसी ने बार्सिलोना के अंतिम दौर में अलावेस पर पाँच जीरो से शानदार जीत के दौरान दो गोल करके स्पेनिश फुटबॉल लीग का ला लीगा में रिकॉर्ड सातवीं बार किसी एक सत्र में सर्वाधिक गोल करने के लिए गोल्डन बूट हासिल किया। मेस्सी ने लीग में कुल 25 गोल दागे, जो उनके करीबी प्रतिद्वंदी करीम बेंजेमा से चार गोल अधिक हैं। करीम बेंजेमा रियल मैड्रिड और लेगानेस के बीच दो दो से ड्रा छूटे मैच में गोल नहीं कर पाए थे। मेसी लीग में सात अलग अलग सत्रों में सर्वाधिक गोल करने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं। चोट के कारण सत्र की शुरुआती मैचों में नहीं खेल पाने के बावजूद उन्होंने यह उपलब्धि हासिल की। अर्जेंटीना के इस स्टार ने तैंतीस मैचों में 25 गोल किए। हाल ही में रिकॉर्ड कितनी बार पिचेज अवार्ड जीत लिया है? ठीक है। नौवां प्रश्न है, जापान के सहयोग से किस देश ने मंगल ग्रह पर अपना पहला इंटरप्लेनेटरी होप प्रोब मिशन शुरू किया है? ऑप्शन सी होगा सऊदी। यूएई यहाँ पे होना चाहिए, यूनाइटेड अरब अमीरात, यूएई ने। अमीरात परियोजना मंगल ग्रह के लिए तीन रेसिंग में से एक है, जिसमें चीन से तियानवेन वन और संयुक्त राज्य अमेरिका से मंगल 2020 शामिल है। हॉप मार्स मिशन इसी वक्त में लॉन्च किया गया है जब पृथ्वी और मंगल निकटतम दूरी पर हैं। रॉकेट निर्माता कंपनी मित्सुबिशी हेवी इंडस्ट्रीज ने लॉन्च के तुरंत बाद जारी एक बयान में कहा, हमने एच एच सेकेंड ए है, H one one A vehicle number forty two H I I A F forty two से अमीरात मार्स मिशन के होप स्पेसक्राफ्ट को स्थानीय जापानी समय शाम छः बज के अट्ठावन मिनट चौदह सेकेंड पर रात नौ बज के अट्ठावन minute G M T launch कर दिया है। प्रक्षेपण के पाँच मिनट बाद रॉकेट अपनी उड़ान के पहले पृथक्करण को अंजाम दे रहा था। जापानी समय से ये छः बज के अट्ठावन शाम को छः बज के अट्ठावन मिनट चौदह सेकेंड पे और अगर जी एम टी पे देखें तो रात को नौ बज के अट्ठावन मिनट पे यह लॉन्च हुआ था। अगले साल फरवरी 2021 में सात अमीरात में सात, यहाँ पे सात होना चाहिए, अमीरात के गठबंधन यानी यूएई के एकीकरण की पचासवीं वर्षगांठ के अवसर पर होप के मंगल ग्रह की कक्षा तक पहुँचने की उम्मीद है। इस साल के लिए निर्धारित दो अन्य मंगल उपक्रमों के विपरीत यह लाल ग्रह पर नहीं उतरेगा, बल्कि इसके बजाय इसे पूरे मार्टियन वर्ष या छः सौ सतासी दिनों के लिए परिक्रमा करेगा।
दसवां प्रश्न, इनमें से किस देश के सांसदों ने समलैंगिक विवाह पर प्रतिबंध को वैध बनाने के लिए मसौदा कानून प्रस्तुत किया है? ऑप्शन डी होगा इसका, रूसी सांसदों ने। रूसी संसद ने समान विवाह, समलैंगिक विवाह पर प्रतिबंध को वैध बनाने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। रूसी सांसदों ने इसे 14 जुलाई 2020 को मसौदा कानून प्रस्तुत किया है, जो समान लिंग विवाह पर प्रतिबंध लगाने का प्रयास करता है। इन नए संवैधानिक परिवर्तनों का प्रस्ताव व्लादिमीर पुतिन की अगुवाई वाली रूसी सरकार ने किया था। इन नए संशोधनों ने से पुतिन के लिए संभवतः वर्ष 2036 तक अर्थात अगले 16 साल तक सत्ता में बने रहने का मार्ग भी प्रशस्त हुआ है। तो उम्मीद है आप सबको यह वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं और आप तक इसी तरह के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स पहुंचते रहें, उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद मित्रों।